नमस्कार, मैं नास्तिक क्यों हूँ वीडियो में आपका ये सेकंड पार्ट में लेके आया हूँ, जो कि भगतसिंह के द्वारा लिखा गया है। मैं नास्तिक क्यों हूँ, विद्यार्थी और राजनीति। ठीक है, इसमें मैंने पहला वीडियो आपको दे चुका हूँ, जिस जो आपके चैनल पे अपलोड है, इसकी मैं प्लेलिस्ट भी बना दूंगा, जिसमें आपको ये मैं बता चुका हूँ why I am an atheist 1931 में भगतसिंह की ये फ़ोटो उस समय जेल पे थे। ये मैं यहाँ तक आपको पढ़ चुका हूँ। आज मैं Part-2 लेके आया हूँ, जो कि उसके आगे मैं कंटिन्यू करने जा रहा हूँ। Part-2 जो कि मैं आपको कंटिन्यू करने जा रहा हूँ। जहाँ तक मैं पढ़ चुका था उसके बाद मैं आपको रीड आउट करता हूँ। ठीक है, ये मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। एक नया सवाल उठ खड़ा हुआ है, क्या मैं भी अहंकार के कारण सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापी तथा सर्वज्ञानी ईश्वर के अस्तित्व पर विश्वास नहीं करता हूँ? मेरे कुछ दोस्त शायद ऐसा कहकर मैं उन पर बहुत अधिकार नहीं जमा रहा हूँ। मेरे साथ अपने थोड़े से संपर्क में इस निष्कर्ष पर पहुँचने के लिए उत्सुक हैं कि मैं ईश्वर के अस्तित्व को नकार कर कुछ ज़रूरत से ज़्यादा आगे जा रहा हूँ और मेरे घमंड ने कुछ हद तक मुझे इस अविश्वास के लिए उकसाया है। मैं ऐसी कोई शेखी नहीं बघारता कि मैं मानवीय कमजोरियों से बहुत ऊपर हूँ। मैं एक मनुष्य हूँ और इससे अधिक कुछ नहीं। कोई भी इससे अधिक होने का दावा नहीं कर सकता। यह कमजोरी मेरे अंदर भी है। अहंकार भी मेरे स्वभाव का अंग है। अपने साथियों के बीच मुझे निरंकुश कहा जाता था। यहाँ तक कि मेरे दोस्त श्री बटुकेश्वर कुमार दत्त भी मुझे कभी-कभी ऐसा कहते थे। कई मौक़ों पर स्वेच्छाचारी के मेरी निंदा भी की गई। कुछ दोस्तों को शिकायत है और गंभीर रूप से है कि मैं अनचाहे ही अपने विचार उन पर थोपता हूँ और अपनी प्रस्तावों को मनवा लेता हूँ। यह बात कुछ हद तक सही है, इसमें मैं इनकार नहीं करता। इसे अहंकार कहा जा सकता है। जहाँ तक अन्य प्रचलित मतों के मुकाबले हमारे अपने मत का सवाल है, मुझे निश्चय ही अपने मत पर गर्व है, लेकिन यह व्यक्तिगत नहीं है। ऐसा हो सकता है कि यह केवल अपने विश्वास के प्रति न्यायोचित गर्व हो और इसको घमंड नहीं कहा जा सकता। घमंड तो स्वयं के प्रति अनुचित गर्व की अधिकता है।
क्या यह अनुचित गर्व है जो मुझे नास्तिकता की ओर ले गया, अथवा इस विषय पर का खूब सावधानी से अध्ययन करने और उस पर खूब विचार करने के बाद मैंने ईश्वर पर अविश्वास किया? तो ये Part-2 मैं यहीं पे रोक रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में Part-3 लाऊंगा, जिस पे इसका मैं चैनल पे एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, पार्ट वाइज आपको इजीली मिल जाएगी। Thank you for watching this video. Thank you.